Good morning students, how are you? Welcome to all of you in physics class. बेटा हमने सिक्स्थ बी चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है जिसका नेम है refraction ऑफ लाइट। बेटा हमारे जो ऑप्टिक्स यूनिट है उसमें सिक्स चैप्टर हैं। ओके, बी चैप्टर में हमने refraction को स्टार्ट किया है। हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था total internal reflection of light. Okay, तो बेटा जो आज की डेरिवेशन है इसमें मेनली क्या यूज होएगा, स्नेल्स लॉ। तो आज की डेरिवेशन में हमने क्या कंसीडर करना है, स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस। देखो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस इस टाइप के होते हैं, ये टू टाइप के हो सकते हैं, कन्वेक्स एंड कनकेव। ओके, ये हमारे पास क्या है, कन्वेक्स स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस, और कनकेव कैसा होएगा, ये ऐसा, ठीक है। जो हमारे पास स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है इसकी हमारे सिलेबस में फाइव डेरिवेशन है, ठीक है। और जो डेरिवेशन का बेसिक चीजें हैं वो मैं साथ ही साथ आपको डेरिवेशन में समझाऊँगी। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया जो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस हैं वो टू टाइप के होते हैं, कन्वेक्स एंड कनकेव। कन्वेक्स इस टाइप का होता है और कनकेव इस साइड का होता है, ठीक है। तो कन्वेक्स के केस में अगर हम पूरा स्फीयर ड्रा करेंगे तो इस साइड इसका क्या होएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर। देखो बच्चे फर्स्ट डेरिवेशन देखो, refraction of light from rarer to denser convex surface के लिए। सबसे पहले जो भी हमारे पास एग्जाम में डेरिवेशन आती है हमने ये देखना है सरफेस कौन सा हमने कंसीडर करना है, कन्वेक्स या कनकेव। तो हमारे पास ये वाली डेरिवेशन कन्वेक्स वाली है, तो हम सबसे पहले convex surface को ड्रा करेंगे, फिर हमने देखना है जो refraction है वो रेयर टू डेंसर हो रही है या डेंसर टू रेयर। इस केस में मेंशन क्या किया है, refraction from rarer to denser, rarer to denser मतलब कि लाइट कैसे पा, पास होएगी, rarer medium to denser medium. So हम ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखेंगे, रेयर मीडियम में। ओके, तो हम लेके चलते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को रेयर मीडियम में। ये हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस है, ये हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये हमारे पास पोल है। तो ऑब्जेक्ट को हमने कहाँ रखा, स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग रेयर मीडियम में, ठीक है। तो ये light O A incident light है, सरफेस के ऊपर स्ट्राइक करेगी, ठीक है। तो कहाँ पे जाएगी, डेंसर मीडियम में, क्योंकि refraction कहाँ पे हो रही है, rarer to denser medium. Okay, तो ओ ए हमारे पास इंसिडेंट लाइट है, ए आई हमारे पास रिफ्रैक्टेड लाइट है। रेयर मीडियम का हमने refractive index mu one consider किया है, डेंसर मीडियम का हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, म्यू टू। तो हम नॉर्मल बनाएँगे। नॉर्मल देखो बच्चे कैसे बनाते हैं, देखो convex surface है, इसका जो नॉर्मल मतलब कि बनाएँगे, कैसे बनाएँगे हम। सबसे पहले convex surface के लिए ये हमारा क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर।
सारी डेरिवेशन में नॉर्मल कहाँ बनता है? सेंटर ऑफ कर्वेचर के, क्योंकि जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है that is perpendicular to the surface. तो हम कैसे कह सकते हैं centre of curvature is perpendicular to the surface? Let us suppose हमारे पास ये स्फीयर है, ये स्फीयर का, का क्या है? सेंटर, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ओके। और मतलब कि जो हम देखो ये हमारे पास स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, जो सी है सरफेस के क्या होता है? परपेंडिकुलर, ठीक है। इसलिए हम सारे नॉर्मल कहाँ से बनाते हैं? सेंटर ऑफ कर्वेचर से, ओके। तो आगे हम डायग्राम को डिस्कस करते हैं। ये हमारे पास इंसिडेंट लाइट है, नॉर्मल के साथ एंगल बना रही है, that is called angle of incident. ये हमारे पास रिफ्रैक्टेड लाइट है, नॉर्मल के साथ एंगल बना रही है, that is called angle of refraction, ठीक है। ए एम ए एम हमने एक परपेंडिकुलर ड्रा किया है, तो हमने तीन मतलब कि एंगल कंसिडर किए, alpha, beta and gamma. Alpha angle कहाँ बन रहा है? ऑब्जेक्ट पे। बीटा एंगल कहाँ बन रहा है? इमेज पे। और गामा एंगल कहाँ बन रहा है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। देखो बच्चे, मैं आपको एक बात और क्लियर कर देती हूँ, ये फर्स्ट डेरिवेशन आपको टफ लगेगी, बाकी सारी डेरिवेशन में जो फोर, फोर डेरिवेशन बच गई सेम मेथड है, ओके। तो हमने स्टेप बाय स्टेप चलना है। सबसे पहले देखो रियल इमेज है हमारे पास, तो हमने स्नेल्स लॉ अप्लाई करना है। स्नेल्स लॉ हम कैसे अप्लाई करेंगे? देखो स्नेल्स लॉ के according sine of angle of incident upon sine of angle of refraction is equal to mu two upon mu one, second medium का refractive index upon first medium का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। जहां हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, फर्स्ट मीडियम का refractive index sine of angle of incident is equal to second medium का refractive index into sine of angle of refraction. तो सारी डेरिवेशन के सेम फंडामेंटल रूल है, तो इस केस में एंगल स्मॉल है, इसलिए हम अगर हमारे पास एंगल स्मॉल होता है तो साइन आई को हम क्या लिख सकते हैं? आई। साइन are को हम क्या लिख सकते हैं? आर, ठीक है। इसलिए हमने रिप्लेस कर दिया साइन आई को आई से, साइन are को आर से। तो अब हमने यहाँ पे आई और आर की वैल्यू पुट करनी है। देखो सबसे पहले हमने एक ट्रायंगल कंसीडर की आई ए सी, आई ए सी, ठीक है। ये हमारे पास क्या है? गामा एंगल। ये हमारे पास ए पॉइंट पे आर एंगल है, आई पॉइंट पे हमारा बीटा एंगल है, ठीक है। तो हमें पता है किसी भी ट्रायंगल में जो ट्रायंगल के बाहर वाले एंगल होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं? जो ट्रायंगल के अंदर एंगल बने होते हैं, ठीक है। So gamma is equal to R plus beta, gamma is equal to R plus beta. हमें आर और आई की वैल्यू चाहिए, सो हम कैसे कह सकते हैं? R is equal to gamma minus beta.
आगे हमने आई की वैल्यू फाइंड करनी है। आई की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे O A C O A C triangle consider करेंगे, ठीक है। ओ मतलब कि अल्फा एंगल बना रही है, सी गामा और ए पे आई एंगल बन रहा है। So I is equal to alpha plus gamma, ठीक है। अब हमारे पास आर और आई की वैल्यू आ गई है, हम यहाँ पे पुट कर देंगे। आई की वैल्यू पुट कर दी और हमने आर की वैल्यू पुट कर दी, ओके। फिर हमने अल्फा, बीटा और गामा की वैल्यू पुट करनी है। देखो अल्फा, बीटा और गामा की वैल्यू पुट करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो हमारे पास यहाँ पे एंगल स्मॉल है, इसलिए कोई भी trigonometric function sine theta approximate किसके इक्वल होता है, थीटा। थीटा किसके इक्वल होता है, length of the arc upon radius, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग हम फाइंड करेंगे अल्फा। देखो तो अल्फा की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम अगर ये ट्रायंगल कंसिडर कर लें ए ओ एम, यहाँ पे ये क्या है परपेंडिकुलर, ये क्या है बेस, इसलिए हम इसको कैसे लिख सकते हैं A M upon O M, okay. और गामा, गामा एंगल यहाँ पे बन रहा है, हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे ए एम सी, ये हमारा ए एम परपेंडिकुलर है, ए एम सी हमारा बेस है। बीटा, बीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम A M I triangle consider करेंगे। ए एम हमारा क्या है परपेंडिकुलर, एम आई हमारा क्या है बेस, ओके। देखो बच्चे जो हमारे पास ये वाली इक्वेशन है इसमें ए एम लेफ्ट साइड पे भी है और राइट साइड पे भी है, इसलिए हम ए एन ए एम को क्या कर देंगे कैंसिल, ओके। तो हमारे पास ये वाली इक्वेशन बन गई। अब हम इसको मतलब कि ब्रैकेट को ओपन करेंगे, म्यू वन को इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, म्यू टू को हम इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे और इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके। तो अपॉन में हमारे पास पी ओ है, पी सी है, पी सी है एंड पी आई है। हम क्या करेंगे, पी सी वाले टर्म को इकट्ठा करके लिख लेंगे, ठीक है। पी आई वाली टर्म को हम इस साइड ले जाएँगे, यहाँ पे माइनस है तो इधर आके क्या हो गया प्लस। जो पी सी वाली टर्म है हम उसको राइट हैंड साइड ले जाएँगे, ठीक है। म्यू टू म्यू वन यहाँ पे इधर आके क्या हो गया माइनस। तो आगे हमने क्या करना है, P O, P I and P C की वैल्यू पुट करनी है। देखो पी ओ की वैल्यू क्या होएगी, पी ओ किसके बीच का डिस्टेंस है, पोल एंड ऑब्जेक्ट, उसको हम क्या कंसिडर करते हैं यू, ठीक है। और पी आई की वैल्यू क्या होएगी, आई पे क्या बन रहा है इमेज, पी क्या है pole, distance between the pole and image is called V, ठीक है। नेक्स्ट हमने वैल्यू फाइंड करनी है पी सी की। सी पे मतलब कि पी सी क्या है, रेडियस ऑफ the curvature, ठीक है। तो इस केस में हम यू को नेगेटिव लेंगे, वी को पॉजिटिव लेंगे, आर को भी पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। तो अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे। पी ओ की वैल्यू हमारे पास आ गई माइनस यू, पी आई की वैल्यू हमारे पास आ गई वी और पी सी की हमारे पास वैल्यू आ गई आर। ओके स्टूडेंट्स, ये जो डेरिवेशन है हमारे पास फाइव डेरिवेशन है। Refraction of light from denser to rarer medium convex surface के लिए, refraction of light from denser to rarer medium and concave surface के लिए। बच्चे अगर ऐसी इस टाइप की आपको डेरिवेशन आती है, पहली बात तो ये फाइव मार्क्स की आएगी, तो आपने ये पढ़ना है ऊपर convex surface के लिए या कनकेव सरफेस के लिए। मैं आपको दोबारा बता देती हूँ, जो convex surface है वो हम कैसे कंसीडर करते हैं, it's convex toward the rarer medium. देखो इसका जो convex surface है टवर्ड द रेयर मीडियम है। कनकेव के लिए हम इस टाइप की डायग्राम बनाएँगे, it's concave toward the rarer medium. ये हमारा रेयर, रेयर मीडियम है, ये हमारा डेंसर मीडियम है, ठीक है। फिर आगे हमने देखना है जो refraction है रेयर टू डेंसर हो रही है या डेंसर टू रेयर हो रही है, उसके का उसके अकॉर्डिंग हम ऑब्जेक्ट को कंसीडर करेंगे, ठीक है। ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, ये हमारा पोल है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये हमारा क्या है इमेज, ये हमारा क्या है centre of curvature. Distance between the pole and object is called U, distance between the pole and image is called V, distance between the P and C is called R. Okay, ये हमारे पास इंसिडेंट लाइट है। तो फाइव डेरिवेशन में जो हम नॉर्मल ड्रा करते हैं, कहाँ पे ड्रा करते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, ठीक है। convex surface है इसलिए इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इनसाइड बनेगा। जैसे ही हमारे पास कनकेव सरफेस है, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर हम इस साइड लेंगे, आउटसाइड, ठीक है। जो इंसिडेंट लाइट नॉर्मल के साथ एंगल बनाती है that is called angle of incident. जो रिफ्रैक्टेड लाइट नॉर्मल के साथ एंगल बनाती है that is called refraction, angle of refraction. तो सारे डिस्टेंस हम कहाँ से मेजरमेंट करते हैं, पोल के। तो हमने एम को पी से रिप्लेस कर दिया, यहाँ पे हमने एम को किससे रिप्लेस कर दिया, पी से, क्योंकि M is very close to pole. Okay, तो यू को हम नेगेटिव कंसीडर करेंगे क्योंकि रे इस साइड जा रही है, तो हमने डिस्टेंस इस साइड मेजरमेंट करना है। आर और वी को हम पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आज आपको डेरिवेशन का बेसिक बताया है, कल हम इसके बेस पे नेक्स्ट डेरिवेशन सोल्व करेंगे। आपने ध्यान से वीडियो देखनी है, नोट्स बनाने हैं और कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ शेयर करनी है। Okay, thank you, have a nice day.